हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में short umbrella Baju banana सीखेंगे बहुत ही सरल तरीके से। तो इसके लिए देखिए, हमने ये ब्लाउज़ का ही फैब्रिक लिया है और ये हमारा ब्लाउज़ है। तो इसका पहले हम मेज़रमेंट करेंगे और इसी के अकॉर्डिंग हम अम्ब्रेला स्लिप्स की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, आर्म होल्स को इस तरीके से मेज़र कर लेना है। तो देखिए, इस तरीके से हमारा आर्म होल्स का टोटल जो राउंड शेप है वो आ रहा है नौ नौ इंची। अब इसी के अकॉर्डिंग ही हमें कटिंग करनी है। तो देखिए, सबसे पहले हम इस तरीके से कपड़े को रखना है। फ्रेंड्स, इसके लिए लगभग हमें अस्सी सेंटीमीटर कपड़ा चाहिए। इसे फ्रेंड्स हम डबल फ्रिल में बनाने वाले हैं, तो हम इस तरीके से कपड़े को रखेंगे। फ्रेंड्स, दोनों फ्रिलों की कटिंग हम एक साथ करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे डबल, और उसके बाद देखिए यहाँ से कपड़े को एक बार और फोल्ड कर लेना है। तो इस तरीके से हमारी लगभग चार लेयर हो गई हैं। अब इसके बाद देखिए एक बार और फोल्ड कर देना है कपड़े को। तो इस तरीके से टोटल हमें आठ लेयर में कपड़े को रख लेना है। अब इसके बाद देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमें चार इंची पर मार्क करना है और यहाँ से हमें करना है साढ़े चार इंची पर मार्क। जो ऊपर वाली साइड है वहाँ पर हमें साढ़े चार इंची पर मार्क करना है और नीचे वाली साइड से चार इंची पर। और फ्रेंड्स देखिए सेंटर वाले हिस्से से भी हमें चार इंची पर मार्क करना है। इसके बाद देखिए हम तीनों जो मार्क है उसको मिला देंगे इस तरीके से। अब देखिए ऊपर की जो फ्रिल है उसकी लेंथ हम रख रहे हैं पाँच इंची। आप अपने अकॉर्डिंग कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद देखिए हमें आधा इंची डाउन करते जाना है और सारे हिस्से में इस तरीके से मार्क कर लेना है। तो इस तरीके से आधा आधा इंची हम डाउन करते जाएंगे और सारे हिस्से में मार्क कर लेना है। देखिए अब सभी मार्क को इस तरीके से मिला देंगे। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, हमने जहाँ से मार्क किया था वहाँ वहाँ से हम कट कर लेंगे फैब्रिक को। तो फ्रेंड्स, इस तरीके की स्लिप्स का डिज़ाइन आप सूट में भी बना सकते हैं और ब्लाउज़ के में भी तो आप बहुत ही सुंदर लगता है, एक ज़रूर ट्राई करें आप। देखिए इस तरीके से हमने फ्रिल को कट कर लिया है। अब देखिए यहाँ से हमें कट कर देना है नीचे वाले साइड से। अब इस तरीके से ओपन करेंगे सभी फ्रिल्स को। अब इसमें से हमें दो फ्रिलों को निकाल लेना है और दो फ्रिल को हमें अलग करके रख देना है।
अब देखिए इस तरीके से हमें दो फ्रिल लेना है और उन्हें इस तरीके से रख लेना है बराबर करके। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हमें वन इंच इसे कम करना है ऊपर वाली फ्रिल को, तो इसे लगभग चार इंची करना है हमें। तो इस तरीके से हम सारे हिस्से में मार्क कर लेना है हमें। और इसके बाद देखिए सभी मार्क को इस तरीके से मिला देना है। अब इस तरीके से वन इंच डाउन कर देंगे और इस तरीके से कट कर लेना है ऊपर वाली फ्रिल को। तो इस तरीके से देखिए हमारी दोनों फ्रिलों की कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद हम स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमें बड़ी वाली फ्रिल लेंगे हम वन और एक लेंगे छोटी वाली फ्रिल और दोनों को देखिए इस तरीके से स्टिच करना है। दोनों को बराबर लेंगे इस तरीके से, इस तरीके से बराबर करके। और यहाँ पर देखिए आधा इंच जगह छोड़ते हुए सारे हिस्से में सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेना है। और दोनों फ्रिलों को हमें इसी तरीके से रेडी करना है फ्रेंड्स। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स हमने सारे हिस्से में अच्छी तरीके से सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लिया है। अब दोनों फ्रिलों को हमने इसी तरीके से रेडी कर लिया है। छोटी वाली फ्रिल को ऊपर स्टिच करना है और देखिए यहाँ पर हमने पीको कर ली है फ्रिल की बाहर वाली साइड पर। अब इसके बाद देखिए हमें इस तरीके से फ्रिल को अटैच करना है। दोनों को इस तरीके से बराबर कर लेंगे दोनों पार्ट्स को। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से हाफ इंच हमें डाउन करना है फ्रिल को नीचे वाली साइड से और इस तरीके से बराबर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स याद रखें हमें यहाँ पर आधा इंच डाउन करना होता है, आप अटैच करते समय हमेशा याद रखें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने फ्रिल के अंदर इसकी साइड देखिए सिंपल स्लिप्स ली हैं, आप चाहें तो ऑप्शनल है लगा सकते हैं। कई लोगों को प्रॉब्लम होती है फ्रिल वाली स्लिप्स पहनने में, तो आप इस तरीके की छोटी सी स्लिप्स लगाकर पहन सकते हैं। फ्रेंड्स इसकी भी चौड़ाई हमें ज़्यादा नहीं रखनी है, फ्रिल से कम ही रखना है। और देखिए हम आगे की साइड से फोल्ड कर लेंगे स्लिप्स को और दूसरी स्लिप्स को भी इसी तरीके से फोल्ड कर लें। तो देखिए इस तरीके से हमने दोनों स्लिप्स को फोल्ड कर लिया है। तो देखिए लगभग हमारी तैयार होकर ये ढाई इंची की बनकर रेडी होगी। अब देखिए इस तरीके से हमें आर्म होल्स लेना है और यहाँ पर देखिए फ्रिल है वो लेंगे और इसके ऊपर से लेना है हमें स्लिप्स, सिंपल वाली स्लिप्स जो हमने कट कर रखी है उसको लेंगे ऊपर से। और इस तरीके से देखिए हमें इसे अटैच करना है। तो बराबर करके सारे हिस्से में अटैच करते जाएंगे। इस तरीके से देखिए सारे हिस्से में लगाकर कंप्लीट कर लेंगे हम स्लिप्स को।
तो फ्रेंड्स, दूसरी वाली जो फ्रिल है उसे भी हमें इसी तरीके से स्टिच करना है। तो सारे हिस्से में अच्छी तरीके से लगाकर कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे हिस्से में फ्रिल को लगाकर कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, हमें इसमें फिटिंग डालनी है। तो फ्रेंड्स, आप इसके बाद अपने ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग फिटिंग डालकर कंप्लीट कर लें। तो यहाँ पर पहले देखिए दोनों फ्रिलों को बराबर करना है, इस तरीके से मेज़र कर लेंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ से हमें सिलाई डालनी है। यहाँ से आप चेस्ट का फोर पार्ट ले लें और उसके बाद सिलाई को स्टिच करें और नीचे से कमर का फोर पार्ट ले लें और उसके बाद सिलाई को डालें। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से देखिए हमने दोनों फ्रिलों को इसी तरीके से स्टिच करना है। अब इस तरीके से देखिए फ्रिल को हम इस तरीके से ओपन करेंगे सीधी साइड से। तो देखिए इस तरीके से हमारी फ्रिल है जो बनकर एकदम रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये short umbrella Baju design कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन करें, इससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you.